नमस्कार साथियों एक बार फिर मैं दिपंकर समध्दार चार्टर्ड अपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ असोसियेट आज एक ऐसा कोश्चन है और एक ऐसा सॉलूशन है आपको पूरा देखना पड़ेगा वीडियो कोश्चन क्या है हमारे जो टैक्स अरडिट है उसका ला चाहिए डेड़ बढ़ रहा है काफी सारे लोगों के क्वेरी और इसके क्या हुआ है मैं आपको बताने वाला हूं बने रहे हैं इसके अलावा मैं आपको बता रहा हूं कि audit तो उन्लोग कर रहे हैं लेकिन audit में कौन से paper हमारे पास होने ही चाहिए उसके format भी मैं देने वाल चाहिए ताकि जब जब मैं यूसफुल वीडियो बनाते चलूँ आपके पास जरूर पहुचा है और लाइक शेयर करना मत भूलेगा आप अच्छे से जानते हैं कि मैं सारे कमेंट का जवाब जरूर देता हूं तो दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो मैं फिर से ब वीडियो में बताया आपको 3CA कब लगेगा जब other act special act है जैसे companies act या कोई दूसरा act है तो 3CA लगने वाला है 3Cb कब लगेगा जब कोई special act के अंतरकत नहीं आएगा तो 3Cb होने वाला है 3CD सारे लोगों को लगेगा इसके अलावा financial statement हमारे 3CA 3CD के साथ में लगे रहने वाले ह कितना हमारे होगे common document यह documentation तो होता है लेकिन कोई पी CA या accountant या फिर business owner को क्या चीज़े रखनी चाहिए सबसे पहला एक certificate का format है जो मैं नीचे डालने वाला हूं जैसे declaration and responsibility letter of management इसमें हम क्या करते हैं कि management का books of account maintain करने की पूरे जिम्मेदारी है यह हम बताते हैं उसके अलावा चेक करते हैं उसके बार में cash balance है जो management ने बताया वो कितना था closing stock जो management ने बताया था और बताया था का मतलब books of account में होगा वो कितना था और books of account पूरा maintain और बनाया किसने management ने और यह सारी चीज़े audit के लिए या accounting के लिए किसने provide किया management नीचे management के authorized person का sign उनी के हाथ से आपको signature कराने है नाम लिखवाने है mobile number possible है उनका status जैसे वो partner है या फिर वो manager है कौन है वो जो authorized होके आपके पास आये audit report sign करते समय ये additional document है जो आपको sign कराना है आप याद करें कि मैंने पिछले एक वीडियो में checklist के बारे में कहा था और checklist मैंने आपको download के लिए दिया भी था वो भ 26 AS मैं आपको एक example बताना चाहता हूं कि problem कहां पर आती है एक हमारे client थे वो करीब 5-6 साल हमारे पास audit कराते थे और 3 साल पहले वो जस्ट किसी और उनके मित्र CA बन गए तो उनके पास चले गए वो वो कुछ problem आई income tax department से notice आया कि आपका turnover 5 करोड था लेकिन आपने 3.5 करोड audit report में दिखाया वो कौन से audit report थी जो मैं नहीं sign की थी अब देड करोड का turnover का difference है तो फिर उनका CA ने मुझसे बात की बोले सर यह तो गड़बन कर डाला आपने देड करोड का difference है यह तो problem हो जाएगी आपको मैं बोला अच्छा मैं आपको कि accounting कोन किया सामने वाले ने उसने कितने के किया साड़ेतीन करोड मैं अभी paper पे नहीं आया हूँ लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं accounting कि समय में सामने वाले वाले bills किसके पास थैं सामने वाले कि Bil, कितने कहते हैं, 3.5 क्रोड के, तो डाले कितने कहें? 3.5 क्रोड के अब हमने भी audit में 3.5 क्रोड डाले। लेकिन उनके 26 AAS में 5 क्रोड दीख रहा था। आज के स्वा में और जीन में निकालने क्या है 5 क्रोड तो सुझेक अब क्लाइंट समझेंगे कि उनको कंपणी से पूछना पड़ेगा उस डेट में साढ़े 3 करोड का टर्नोवर बाहर में देढ करोड का किसने एड किया इड किया यह गलती क्लाइंट की भी नहीं है कई ऐड क्लाइंट कि वह नहीं है काई पर क्या होता है कमपनी को कि सर आपने गड़बड किया करके बाद में कैसे जोड़ दिया हमारी जानका दी मैं नहीं है हमने क्लेम भी नहीं किया उस टीडियस में इसलिए 26 AS का प्रिंट ऑडिट के समय निकालना चाहिए और उस पे क्लाइंट का सिगनेचर उनका नाम जरूर होना चाहिए अगर उनका कोई फर्म है तो उसका भी सील होना ही चाहिए और एक और चीज मैं बताऊं आप सामने वाले से जो सेल्स टर्नोवर है उसके एक लेजर की प्रिंट न के ग्रूप के संबरी निकाली cash in hand या फिर cash के साथ में किसी और तरीके से अगर आप देते हो कोई cash in transit है तो वो भी आ जाएगा और उसमें नीचे सील साइन होना चाहिए हम sundry creditors जो amount है उस total amount का भी certificate लेते हैं कि आपने list दिया है उसमें total sundry creditors इतने हैं इसके अलावा कोई भी दूसरा नहीं है books of account में यही दिख रहा है और sundry creator के ledger की भी print निकालते हैं उसमें भी seal sign कराते हैं debtors मतलब जिन से हमको पैसे लेने हैं उसकी list की print निकालते हैं उसमें भी client की sign कराते हैं और हम एक responsibility statement debtor का भी लेते हैं कि आपने हमको इतना बता है books of account में इतना है इसके अलावा अगर कोई भी नया जानकारी अगर आता है तो उसके first and foremost जिम्मेदार आप रहोगे कि वह जानकारी आपने कैसे दी नहीं audit के समय में एक और बहुत important चीज़ है books of accounts provisions provisions आप समझते हैं जो amount due था लेकिन हमने अभी तक पे नहीं कि है वह provisions का ledger निकलवा के sign करवाना ज जैसे आपका accounting charges payable audit fees payable electricity expenses payable legal fees payable जो भी payable खर्चें वो payable provisions में आता है कि इसके अलावा कोई नया कहानी न बने क्योंकि 3 CD में 169 section में आपको डालना रहता है कितना loan आपने लिया कितना repayment किया उसको check में किया कि cash में किया यह उसमें डालने की जरुवत पड़ती है इसलिए ध्यान से इस चीज़ को unsecured loan जीतने भी है उसका ledgers निकालिए और उसक आपने advance किसी को दिया है उसका भी ledgers निकलवाई है उसकी group summary निकलवाई है उसमें seal sign करवाई है bank का जैसे आपने ledger और responsibility statement आपने वहाँ पे ले लिया आप bank हर bank हाते का last page की print निकालिए या copy करवाई है उसमें balances को mark करिए highlight करिए और उसके नीचे भी seal sign लगवाई है क्योंकि ये वही bank statement है जो client ने हमको provide किया उसमें अगर कुछ छेड़ चाड़ की गई होगी document पे तो वो check करने कि पूरी जिम्मेदारी किस की है client की है तो दोस्तों क्या के चीज़ें करने की जरूवत है एक बार revise करा देता हूँ से पहला आपको तो checklist में sign कराना पड़ेगा दूसरा आपको 26 AS लेना पड़ेगा तीसरा आपको cash और bank की responsibility statement लेनी है चोथा management नहीं books of account बनाया उसकी responsibility statement लेनी है पांचवा आपको sundry data का list और ledger लेना पड़ेगा और confirmation possible है तो वो लेना पड़ेगा अगर नाम possible है नाम लिखाएंगे secured loan का भी list और ledger लेना पड़ेगा अपनने advance किसी को दिया उसका list और ledger लेना पड़ेगा एक और चीज मैं बताना भूल गया हूं कि अगर GST के जितने चलान है और GST के return से वो सारे की भी जो लाकर दे रहे हैं उसमें seal sign जरूर करवाईए GST का reconciliation statement में भी seal sign होना जरूरी है इतने सारे document इसके अलावा अगर कोई चीज भी आपको लगता है कि ये calculation ये treatment सही नहीं है या फिर उसके बारे में वो नया है उस account books of account में तो उसको भी कहीं न कहीं पर mention करिए बहुत जरूरी है audit के समय जितनी चीज़े मैंने आज बताई ब क्योंकि return filing आराम से हो रही है और क्योंकि कोई भी representation अभी income tax department के पास जानी रहे तो फिर हमारे लिए ये चीज़ पक्का है कि date नहीं बढ़ने वाला किसी भी हालत में date नहीं बढ़ने वाला आपको जल से जल काम करना पड़ेगा दीवाली के अंदर में सारी चीज़ें information समय पर देना जो होने वाला है वो भी और जो हो सकता है वो भी बहुत बहुत धन्यवाद बने रहे हैं मेरे साथ